आज के वीडियो में मैं आपको एक ऐसी लाइफ टाइम चलने वाली battery जो है उसे बनाना सिखाऊंगा जिसे आप एक बार बना लेंगे तो ये कभी ख़राब नहीं होगी। इस battery में आप देखेंगे एक BMS भी लगा है, यहाँ पर टेम्परेचर सेंसर भी दिया गया है। तो इस battery में सारे प्रोटेक्शन फीचर भी हैं। इसमें lithium phosphate 32650 सेल का इस्तेमाल किया गया है। चलिए इस battery को बनाना सीखते हैं। इस battery को बनाने के लिए हमें lithium फॉस्फेट सेल जो है इनकी ज़रूरत पड़ेगी। इनका नॉमिनल वोल्टेज 3.2 वोल्ट होता है, तो ऐसे हमें चार सेल चाहिए। इसके अलावा आप देखेंगे lithium फॉस्फेट सेलों से जो Battery Pack बनता है उसके लिए ये BMS है जिसमें टेम्परेचर सेंसर भी लगा है। तो इस तरह का हम BMS यूज़ करेंगे। इसके अलावा आप देखेंगे चूँकि हम 4S battery pack बना रहे हैं, ये Battery Pack 12 volt वाला है, तो इस तरह के डबल सेल वाले स्पेसर जो है इनकी ज़रूरत हमें होगी। तो इस तरह के चार स्पेसर हम यूज़ करेंगे। अच्छा, इन सेलों को आपस में कनेक्ट करने के लिए जो कनेक्शन है वो हम निकिल स्ट्रिप से करेंगे। तो इस तरह की स्ट्रिप का हम इस्तेमाल करेंगे। इस निकिल स्ट्रिप के द्वारा आप सोल्डरिंग आयरन की मदद से सेलों को आपस में कनेक्ट कर सकते हैं, और अगर आप चाहें तो आपके पास स्पॉट वेल्डर है तो स्पॉट वेल्डर का इस्तेमाल करके भी आप सेलों को आपस में कनेक्ट कर सकते हैं। मैं आपको इन सेलों का वोल्टेज पहले चेक कराता हूँ। यहाँ पर पहले सेल का वोल्टेज आप देखेंगे 3.336 वोल्ट दिखा रहा है। इसके बाद अब हम दूसरे सेल का वोल्टेज चेक करते हैं। यहाँ पर आप देखेंगे इस सेल का वोल्टेज 3.385 दिखा रहा है। इसके बाद हम तीसरे सेल का वोल्टेज चेक करते हैं। इस सेल का वोल्टेज आप मल्टीमीटर में देखेंगे 3.324 दिखा रहा है। इसके बाद हम चौथे सेल का वोल्टेज चेक करते हैं। यहाँ पर इस सेल का वोल्टेज जो है 3.4 वोल्ट दिखा रहा है। तो इस तरह से आपने एक चीज़ देखी कि इन सेलों के वोल्टेज जो है वो एक समान नहीं है। तो हमें क्या करना होगा, इन सेलों का सबसे पहले वोल्टेज जो है उसे इक्वल करना होगा। तो इक्वल करने के लिए हम इन सभी सेलों को आपस में पैरेलल जोड़ देंगे, जिसके लिए हम मैग्नेट का इस्तेमाल करेंगे। यहाँ पर आप देखेंगे मैं इस तरह के जो छोटे-छोटे मैग्नेट्स होते हैं इनके इस्तेमाल से इन सेलों को आपस में पैरेलल जोड़ दूंगा। तो मैं सभी सेलों में मैग्नेट जो है इन सेलों के पॉजिटिव और निगेटिव दोनों टर्मिनल्स पे लगा देता हूँ। इस तरह से हमें मैग्नेट जो है दोनों साइड पे लगाने हैं, और जैसे ही हमारे दोनों साइड पे मैग्नेट लग जाएंगे इसके बाद हम इन सेलों को निकिल स्ट्रिप के द्वारा ही आपस में पैरेलल कनेक्ट कर देंगे। यहाँ पर आप देखेंगे मैं इस तरह से इन सेलों को रख लेता हूँ। इसके बाद जब हमने सेलों को इस तरह से रख लिया तो मैं इस तरह की निकिल स्ट्रिप जो कि बिल्कुल साइज़ की मैंने कट की है, इनको इन मैग्नेट्स के साथ कनेक्ट करके सभी सेलों को पैरेलल जोड़ देता हूँ। यहाँ पर आपको देखना है कि पॉजिटिव और निगेटिव जो है सभी सेलों के एक साइड ही होने चाहिए। तो इस निकिल स्ट्रिप को हम इस तरह से पॉजिटिव साइड लगा देते हैं। अब क्या होगा कि कुछ समय बाद इन सेलों का वोल्टेज जो है वो इक्वल हो जाएगा। तो इस तरह से ये पहला स्टेप है। मैं अभी आपको सेलों का वोल्टेज मेजरमेंट करके दिखाता हूँ। 3.361 वोल्ट दिखा रहा है। अब हमें इन्हें कुछ देर छोड़ना होगा। इन सेलों का वोल्टेज एक समान होने में लगभग दो से चार घंटे भी लग सकते हैं। तो मैंने काफ़ी टाइम इनको इस तरह छोड़ दिया था। अब ये जो सभी सेल हैं इनके वोल्टेज लगभग इक्वल हो गए हैं। मैं अभी आपको टेस्ट करके भी दिखाता हूँ। पहले मैं इनके मैग्नेट्स जो हैं उन्हें निकाल देता हूँ। यहाँ पर अब हम मल्टीमीटर से पहले सेल का वोल्टेज चेक करते हैं। इस सेल का वोल्टेज जो है मल्टीमीटर हमें क्या दिखाता है आप देख पाएंगे। यहाँ पर मल्टीमीटर में 3.35 वोल्ट इस सेल का वोल्टेज है। अब दूसरे सेल का वोल्टेज हम देखते हैं। यहाँ पर आप देखेंगे 3.35 वोल्ट इस सेल का भी वोल्टेज मल्टीमीटर में दिख रहा है। इसी तरह से तीसरे सेल का वोल्टेज आप देखेंगे 3.35 वोल्ट दिखा रहा है। चौथे सेल का भी वोल्टेज आप देखेंगे 3.349 यानी लगभग 3.35 वोल्ट दिखा रहा है। तो इस तरह से ये सभी सेल जो है इक्वल हो चुके हैं। अब हम इन स्पेसर्स में इन सेलों को सेट करेंगे। अच्छा, स्पेसर्स में कुछ गैप्स होते हैं जिसकी वजह से ये स्पेसर आपस में कनेक्ट हो जाते हैं। इस तरह से मैं इन्हें कनेक्ट कर लेता हूँ। यहाँ पर आप देखेंगे कि चूंकि मैं battery Pack स्क्वायर टाइप बना रहा हूँ इसलिए मैंने स्पेसर को इस तरह से कनेक्ट किया है। आप लीनियर वे में भी इन्हें कनेक्ट कर सकते हैं। यहाँ पर अब हम इसमें सेल जो है उसे फंसाएंगे। तो इस तरह से मैंने सेल जो है इसे फंसाया है। चूंकि सेल हमें सीरीज में जोड़ने हैं तो कुछ इस क्रम में हमें सेलों को स्पेसर में फंसाना होगा। एक सेल का जो पॉजिटिव होगा वो दूसरे सेल के नेगेटिव के साथ कनेक्ट होगा, इस सेल के साथ। ऐसे ही इसका पॉजिटिव अगले सेल के नेगेटिव के साथ, इसके बाद इस सेल का पॉजिटिव अगले सेल के नेगेटिव के साथ। तो यहाँ पर जब हमें लास्ट में ये पॉजिटिव और दूसरी साइड नेगेटिव ये मिलेगा तो यहाँ पर हमें 12 वोल्ट जो है वो मिलेगा। हालांकि 12 वोल्ट नहीं मिलता है, 12 वोल्ट से ज़्यादा ही मिलता है, लगभग 13 या 13.2 वोल्ट के लगभग हमें वोल्टेज यहाँ पर मिलता है। तो मैं इनको आपस में निकल स्ट्रिप के द्वारा कनेक्ट करने वाला हूँ। आप प्रोसेस जो है उसे समझिए। यहाँ पर निकल स्ट्रिप को हम इस तरह से कनेक्ट करेंगे तो ये दो सेल जो है ये सीरीज में जुड़ेंगे। तो मैं निकल स्ट्रिप को कट कर लेता हूँ। इस तरह से हमने निकल स्ट्रिप जो है सही साइज में कट कर ली है। अब इस निकल स्ट्रिप को हम क्या करेंगे, सीधा करके और इन सेलों के टर्मिनल्स को आपस में जोड़ देंगे। तो यहाँ पर आप सोल्डरिंग आयरन का भी इस्तेमाल कर सकते हैं। मैं यहाँ पर स्पॉट वेल्डर का इस्तेमाल कर रहा हूँ। ये जो स्पॉट वेल्डर है इसकी सहायता से हम स्पॉट वेल्डिंग करेंगे। lithium सेलों को आपस में जोड़ने के लिए स्पॉट वेल्डिंग का प्रयोग किया जाता है। इससे सेलों को किसी तरह का कोई डैमेज नहीं होता है। हमने स्पॉट वेल्डर की सही सेटिंग कर ली है। अब हम इस स्पॉट वेल्डर के द्वारा इन सेलों को स्पॉट वेल्डिंग से आपस में कनेक्ट करेंगे। तो इस तरह से हमें सही डायरेक्शन में निकल स्ट्रिप रख लेनी है और स्पॉट वेल्डिंग जो है वो कर देनी है। तो ये प्रोसेस जो है हमें सभी सेलों में करना है। सभी सेलों को हमें सीरीज में जोड़ना है यानी श्रेणी क्रम में। तो इस तरह से हम स्पॉट वेल्डिंग द्वारा इन सेलों को आपस में कनेक्ट करेंगे। मैं जल्दी से इन सभी सेलों को आपस में सीरीज में कनेक्ट कर लेता हूं, जिसके बाद हमारे Battery Pack का क्या वोल्टेज आउटपुट होता है उसे हम मल्टीमीटर में टेस्ट करेंगे। तो यहाँ पर सभी सेल आपस में हमने सीरीज में जोड़ लिए हैं और यहाँ पर आप देखेंगे कि इस जगह पे निगेटिव और इस जगह पे पॉजिटिव हमें मिलेगा। तो इस 4S battery pack का आउटपुट वोल्टेज अब हम मल्टीमीटर में टेस्ट करते हैं। यहाँ पर आप मल्टीमीटर में देखेंगे 13.39 वोल्ट आउटपुट हमारा इस Battery Pack द्वारा निकाला जा रहा है। अब हमें इस Battery Pack को सभी तरह के प्रोटेक्शन देने के लिए BMS लगाना होगा। यहाँ पर आप देखेंगे इस BMS में B प्लस और B माइनस, इन्हें हम इस तरह से ऊपर साइड रखेंगे जिससे हम टर्मिनल इनके बिल्कुल नज़दीक रहें, हम कनेक्ट कर पाएँ। आप देखेंगे कि यहाँ पर जो हमारे स्पेसर हैं इनके उभारों को हमें कट करना होगा, जिसके बाद ये BMS अच्छे से फिट हो पाएगा। तो मैं यहाँ पर इस तरह से कटर के द्वारा इन उभारों को निकाल देता हूँ। अच्छा, यहाँ पर इन्हें हम हल्का सा रेती मार के लेबल में कर देंगे, जिससे कि हमारा जो BMS है वो अच्छे से यहीं पर स्पेसर पे हम लगा पाएँ। तो इस तरह से हमने इन्हें लेबल में कर दिया है। अब हम यहाँ पर BMS इस तरह से लगा देंगे। आप देखेंगे BMS यहाँ पर हमारा आसानी से लग पाएगा। और जो इसका ये टेम्परेचर सेंसर है इसे भी हमें किसी एक सेल पर लगाना होगा, तो इसलिए हम इस तरह से इसे फिक्स करेंगे। तो यहाँ पर स्पेसर पे ही हम थोड़ा सा फेविक्विक जो है उसे लगा देंगे। इस तरह से फेविक्विक हमने दोनों साइड पे स्पेसर पे ही लगा दिया है, जिससे कि यहीं पर हमारा BMS जो है वो लग पाएगा। अब ये BMS हमारा फिक्स हो चुका है। अब हम इसके कनेक्शन जो है वो करेंगे। तो यहाँ पर आप देखेंगे कि जो कनेक्शन हमें करने हैं सबसे पहले B माइनस के कनेक्शन करने हैं। तो B माइनस यानी हमारे पहले सेल का जो माइनस है उसे B माइनस के साथ कनेक्ट करना है। तो इस तरह से निकल स्ट्रिप सही साइज में हम कट कर लेते हैं और यहाँ पर अब हम इसे पहले BMS में स्पॉट वेल्डिंग द्वारा जोड़ेंगे। तो यहाँ पर आप देख पा रहे हैं इस तरीके से हमें सही सेट करने के बाद इसे BMS के साथ कनेक्ट करना होगा। तो स्पॉट वेल्डिंग यहाँ पर हो चुकी है। तो हम इस तरह से स्पॉट वेल्डिंग के द्वारा ही इन सेलों को BMS द्वारा कनेक्ट करने वाले हैं। यहाँ पर आप देखेंगे पहले सेल का जो निगेटिव है वो BMS के B माइनस के साथ में हमने इस तरह से कनेक्ट कर दिया है। मैं आपको यहाँ पर नज़दीक से दिखाता हूँ। आप देखेंगे B माइनस जो है उसको हमने कनेक्ट कर दिया है। इसी तरह से अब B1 के कनेक्शन जो है वो पहले सेल के पॉजिटिव के साथ में हम करेंगे। क्योंकि सभी सेल सीरीज में जुड़े हैं तो पहले सेल का पॉजिटिव दूसरे सेल के निगेटिव के साथ जुड़ा है। दूसरे सेल का जो पॉजिटिव है वो B2 के साथ में कनेक्ट होगा। दूसरे सेल का पॉजिटिव तीसरे सेल के निगेटिव के साथ में कनेक्ट है, तो यहाँ पर तीसरे सेल का पॉजिटिव जो है वो हमारा B3 के साथ कनेक्ट होगा। क्योंकि तीसरे सेल का पॉजिटिव चौथे सेल के निगेटिव के साथ कनेक्ट है, तो चौथे सेल का पॉजिटिव हमारा B प्लस के साथ में कनेक्ट होगा। तो इस तरह से हमें सभी कनेक्शन जो है उन्हें करना है। तो मैं सारे कनेक्शन यहाँ पर आपको करके दिखाता हूँ। मैं जल्दी से इन्हें कर लेता हूँ, जहाँ भी मुझे ज़रूरत पड़ेगी वहाँ पर मैं आपको समझा दूंगा। यहाँ पर आप देखेंगे मैंने इस तरह से जो बी टू के कनेक्शन है उन्हें कर दिया है। अब हमें बी थ्री के कनेक्शन करने हैं। तो बी थ्री के कनेक्शन करने के लिए हमें एक चीज़ का ध्यान रखना है। यहाँ पर आप देखेंगे कि जो निकल स्ट्रिप है उस पर हम हीट श्रिंक ट्यूब चढ़ा रहे हैं, चूँकि ये कहीं पे शॉर्ट ना हो। यहाँ पर इस तरह से हम हीट श्रिंक ट्यूब जो है इस निकल स्ट्रिप पे चढ़ा देंगे, जिससे कि शॉर्टिंग वाली कोई प्रॉब्लम ना आए, क्योंकि सभी सेल आपस में कनेक्ट है और निकल स्ट्रिप एक जगह से दूसरे जगह पे शॉर्ट भी हो सकती है। तो आपको इस बात का विशेष ध्यान देना है। यहाँ पर आप देखेंगे मैंने जो निकल स्ट्रिप है उसे बी टू के साथ में कनेक्ट कर दिया है और यहाँ पर मैं इस तरह से सभी कनेक्शन जो है उन्हें कर लेता हूँ। तो यहाँ पर चूँकि lithium सेल जो है ये हाई डेंसिटी में चार्ज जो है उसे स्टोर करते हैं, तो शॉर्टिंग किसी भी तरह से नहीं होनी चाहिए, नहीं तो ये सेल जो है ये ब्लास्ट कर सकते हैं, इनमें आग लग सकती है। यहाँ पर आप देखेंगे इस Battery Pack का ये पी माइनस और पी प्लस का पॉइंट है, यहीं पर हमें आउटपुट मिलेगा और यहीं से हमें चार्जिंग भी इस Battery Pack को देनी है। मैं यहाँ पर आपको वोल्टेज जो है उसे टेस्ट करके दिखाता हूँ। आप देखेंगे 13.39 या 38 वोल्ट हमारा आउटपुट हो रहा है। चूंकि हमने BMS के कनेक्शन कर लिए हैं, अब हम टेम्परेचर सेंसर को किसी एक सेल के साथ में जोड़ेंगे। यहाँ पर टेम्परेचर सेंसर को जोड़ने के लिए हमें थर्मल ग्लू का इस्तेमाल करना होगा। ये थर्मल ग्लू है और ये एक तरह का ऐसा कंपाउंड होता है जो कि हीट को ट्रांसफ़र कर सकता है। तो इस तरह से सेल द्वारा जो हीट है वो टेम्परेचर सेंसर में ट्रांसफ़र होगी। तो अगर ओवर हीट होता है हमारा सेल तो BMS जो है आउटपुट देना कट कर देगा, यानी बंद कर देगा। तो इस तरह से हमने थर्मल ग्लू जो है उसके द्वारा टेम्परेचर सेंसर को एक सेल के साथ में कनेक्ट कर दिया है। हम ऊपर से कैप्टन टेप जो है उसे भी लगा देते हैं, क्योंकि थर्मल ग्लू जो है उससे काफ़ी टाइम लगेगा हार्ड होने में, यानी सूखने में। तो इस तरह से हम कैप्टन टेप के द्वारा थर्मल ग्लू के सहारे इस टेम्परेचर सेंसर को सेल के साथ में कनेक्ट कर देते हैं। तो इस तरह से हमारा Battery Pack जो है ये अब कंप्लीट हो चुका है। मैं आउटपुट टेस्ट करके आपको दिखाता हूँ। यहाँ पर मैं आपको बताना चाहूँगा, इस Battery Pack का अगर आप चार्जर खुद से बनाना चाहते हैं तो उस वीडियो का लिंक इन स्क्रीन और डिस्क्रिप्शन में आपको मिल जाएगा। अब हम इस Battery Pack का आउटपुट जो है उस पर ये जो कॉब एलईडी है इसे टेस्ट करके देखते हैं कि हमें आउटपुट जो है वो मिल रहा है। यहाँ पर आप देखेंगे इस तरीके से हमारी कॉब एलईडी जो है वो अच्छी इंटेंसिटी के साथ जल रही है। तो यहाँ पर हमें आउटपुट भी मिल रहा है। क्योंकि इस Battery Pack में हमने BMS का इस्तेमाल किया है तो यहाँ पर ये जो पी माइनस और पी प्लस जो आउटपुट के पॉइंट्स हैं ये अगर शॉर्ट हो जाते हैं तो ऐसी स्थिति में किसी तरह का कोई डैमेज भी नहीं होगा। तो यहाँ पर काफ़ी सारे प्रोटेक्शन जो है BMS देता है। मैंने BMS पे भी डिटेल में वीडियो बनाया है, कैसे BMS काम करता है और कौन-कौन सेक्शन होते हैं। उस वीडियो का लिंक भी आपको जो है वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, आप वो वीडियो भी देख सकते हैं। इस Battery Pack को बनाने के लिए जो भी पार्ट्स यूज़ हुए हैं उनके Purchase Link मैंने वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दे दिए हैं। उम्मीद करता हूँ ये वीडियो आपके लिए हेल्पफुल रहेगा। आज के वीडियो में इतना ही। Thanks for watching, have a nice day.